नवंबर 2021 में मैंने CFA level 1 की एग्जाम दी थी और अभी अगस्त 2023 में मैंने CFA level 3 clear कर दिया। First attempt, one and done everything. Level 1 and 2 में मुझे 90 परसेंटाइल का स्कोर था। That means I did better than 90% of the people who sat for the exam. Level 3 के केस में अगर आप एग्जाम पास करते हो तो आपको अपना स्कोर नहीं बताया जाता, आपको सिर्फ बोला जाता है आप पास कर गए। लेकिन I am pretty sure that अगर वो मुझे अपना स्कोर बताएं वो भी नंबर 90 परसेंटाइल में ही होने वाला है। So how did I do it, end तक देखना बताऊंगा। आज के वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा how I did it, क्या थे कुछ की एस्पेक्ट्स जो मैंने फॉलो किए। स्टडी प्लान के ऊपर एक सेपरेट वीडियो आएगा। आज के वीडियो में मैं आपको मेनली सिर्फ अपनी प्रोसेस के बारे में बताने वाला हूं, मेरी थिंकिंग के बारे में बताने वाला हूं। इनफैक्ट आज का वीडियो प्रेप के कुछ बियॉन्ड जाएगा। अगर आप CFA के लेवल 1 या 2 की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा वैल्यूएबल होने वाला है, क्योंकि ये मेरे Level 3 एक्सपीरियंस के बेसिस पे तो बना है, लेकिन इट्स बियॉन्ड द प्रेप। मैं आपको मेरी पूरी प्रोसेस के बारे में बताऊंगा, मेरे स्टडी पैटर्न्स के बारे में बताऊंगा, मेरे माइंडसेट के बारे में बताऊंगा। सो लेट्स गो। इस टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को सबसे पहले एक बहुत बड़ा थैंक यू बोलना है, because of what a lovely year this was. And इस पूरे साल में आप भी थे मेरे साथ उसको विटनेस करते हुए, सपोर्ट करते हुए। So yes, a big thank you to all of you. जब ये साल शुरू हुआ था तब काम करने भी इतना मजा नहीं आ रहा था, कंटेंट परफॉर्म नहीं कर रहा था, CFA का प्रेशर भी बहुत ज्यादा था, लेकिन the year ended so beautifully. Just 2 महीने पहले हमें अपना सिल्वर प्ले बटन मिला। That is our first ever play button for this channel, hopefully the first of many more. उसी के साथ आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरे इसके पहले के 24 घंटे मेरे लाइफ के सबसे क्रेजी 24 घंटे थे, क्योंकि इवनिंग 6 बजे मुझे CFA level 3 का रिजल्ट मिला and I got the result that I pass. And literally अगले दिन 12 बजे दोपहर को मुझे अपने दोस्त का मैसेज आया सेइंग कि ब्रो तू एक फोर्ब्स लिस्ट पे है। That is when I got to know that I got featured as one of India's 100 digital stars. एक लिस्ट होती है जो फोर्ब्स हर साल निकालता है, जहां पे वो इंडिया के टॉप 100 क्रिएटर्स को फीचर करता है, and I got featured on that list. बोलने का ये मतलब है कि कोई भी विन सोलो नहीं होता। ये जो सारी चीजें मैंने पिछले 24 घंटों में देखी, ये मैंने एक्सपीरियंस तो की थी, लेकिन इसमें आपका भी कुछ हाथ था, and that's why I want to share this with you. तो once again thank you so much for sticking around, thank you so much for subscribing. Video शुरू करते हैं। सो एनीवे, मैंने प्रिपरेशन कैसे की, मैंने इसके लिए कितना टाइम दिया था। कीप इन माइंड दैट ये चीज लेवल 1 और 2 के लिए भी अप्लाई होती है, बिकॉज मेरी जो प्रिपरेशन थी वो ऑल 3 लेवल्स में मोर और लेस कंसिस्टेंट और सिमिलर थी। Once again do not worry, इस पर एक डीप डाइव वीडियो भी आएगा जहां पे मैं प्रेप को और भी ज्यादा ब्रेक डाउन करूंगा, सब्जेक्ट वाइज आपको बताऊंगा क्या हुआ था। सबसे पहले मैंने कितनी पढ़ाई की थी, कब शुरू किया था, कोई ट्यूशन गया था या नहीं। तो मेरी एग्जाम थी 31 अगस्त 2023 को। इसके लिए मैंने जो पढ़ाई शुरू की थी सीरियसली वो मैंने मई से शुरू की थी। अब बात यह थी कि मेरे जो लेवल 1 और लेवल 2 के कॉन्सेप्ट थे वो काफ़ी क्लियर थे, दिमाग में भी फ्रेश थे, क्योंकि मेरी जो लेवल 2 की एग्जाम थी वो मैंने नवंबर में दी थी। तो नवंबर से मई तक जो पीरियड था वो इतना लंबा नहीं था, चीज़ें मेरे दिमाग में अभी भी फ्रेश थी, एक पूरा साल भी कंप्लीट नहीं हुआ था।
इसलिए जो सारे लेवल 2 के मटेरियल आपको याद करने होते हैं वो करने में मुझे इतना टाइम नहीं लगा था, इसलिए आप बोल सकते हो कि ये स्टार्ट डेट थोड़ी लेट थी। क्या मैं आपको बोलूंगा कि अगस्त के एग्जाम के लिए आपने मई में पढ़ाई शुरू करनी चाहिए? ऑब्वियसली not. हर एक इंसान अलग होता है, उसकी प्रिपरेशन स्टाइल अलग होती है, उसके प्रीवियस लेवल का लिंक अलग होता है, इसलिए you have to start as early as possible. दूसरी चीज, मैं दिन में कितने देर पढ़ाई करता था, मेरे पढ़ाई करने का पैटर्न क्या था। देखिए, मैं कोई भी ऑर्डर फॉलो नहीं करता था। मैंने ऐसा कभी सोचा नहीं था कि मुझे एक ही सब्जेक्ट पहले खत्म करना है फिर दूसरे सब्जेक्ट पे जाना है। मैं टॉपिक देखता था, मन किया तो वो पढ़ता था, उसके बाद मैं अलग टॉपिक पे मूव ऑन कर जाता था। मैंने एक भी सब्जेक्ट ऑर्डर में खत्म नहीं किया, मेरी पूरी ऑर्डर हेवायर थी। और इसका एक बहुत बड़ा बेनिफिट है, वो आपको बताता हूँ। वो बेनिफिट ये है कि CFA का जो करिकुलम होता है वो इतना ज्यादा हैवी होता है, स्पेशली एट लेवल 3, दैट आपको एक चीज पढ़ के इतना ज्यादा सैचुरेट होगा, इतना ज्यादा बोर होगा कि आपको लगेगा कि यार ये छोड़ देते हैं। और इसी फीलिंग को अवॉइड करने के लिए आपने सब्जेक्ट्स को स्विच करते रहना चाहिए। In fact I recommend that आप एक सब्जेक्ट से दो चैप्टर से ज्यादा कॉन्सेक्यूटिवली ना करें। ये सेम चीज हर एक लेवल के लिए अप्लाई करती है, बिकॉज लेवल 1 में भी टॉपिक्स इतने ज्यादा हैवी है कि बोर होना बहुत आसान है। अब बात आती है मैं कितने देर देता था दिन में CFA के लिए। देखिए, इस टाइम पे मैं अपना फुल टाइम काम भी कर रहा था कंटेंट क्रिएशन में और कंसल्टिंग में, उसी के साथ मुझे पढ़ाई भी करनी थी। तो मैं दिन के रफली 2 से 3 घंटे देता था मई से लेके अगस्त तक। हर एक महीने में टिपिकली संडेज को 3 से 4 दिन ऐसे भी रहते थे जहां पे मैं कुछ भी नहीं करता था। मैं सोचता था कि चलो आज हम एक पूरा ऑफ डे लेंगे, मतलब एक ऐसा दिन जहां पे हम कोई भी पढ़ाई ना करें। सो मई से लेके जुलाई तक अगर हम 2 घंटे पर डे का टाइम पकड़ेंगे ऑन एवरेज, तो ये बनता है रफली 180 आवर्स। लेकिन ऑब्वियसली अगस्त में मेरे पढ़ाई की ड्यूरेशन तो रैंप अप हो ही गई थी नेचुरली, बिकॉज एग्जाम मंथ था। इस टाइम पे मैं दिन के 4 से 5 घंटे मिनिमम पढ़ाई करता था, क्योंकि यहाँ पे मॉक टेस्ट भी सॉल्व करनी होती थी। चलो मॉक टेस्ट से याद आया, मैंने कितने मॉक टेस्ट सॉल्व किए थे। देखिए, CFA institute जो होती है वो आपको 2 मॉक टेस्ट देती है उनके लर्निंग इकोसिस्टम में। लर्निंग इकोसिस्टम मतलब उनके वेबसाइट पे सवाल वगैरह जो दिए होते हैं वो, और उसके साथ रफली 800 different types of questions. Now here's a secret tip for level 1 and 2 CFA के क्वेश्चंस एक्चुअली बहुत अच्छे थे, लेकिन for level 3 they weren't as good. In fact level 3 के क्वेश्चंस में इतने सारे एरर्स भी थे, जो सारी चीजें आप बुक्स में पढ़ते थे उससे कॉन्ट्राडिक्टरी चीजें इनके क्वेश्चंस में दी होती थी। जब मैंने CFA institute के कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए तब मुझे समझा कि ये बिल्कुल भी काफी नहीं होने वाला है, इसलिए तब मैंने श्वेजर के भी मॉक सॉल्व किए। श्वेजर जो है वो एक प्रिपरेशन मटेरियल प्रोवाइडर है जिनके बुक्स आपको इजीली 2 से 3 हजार रुपए में अमेजॉन पे मिल जाते हैं। श्वेजर के मॉक टेस्ट आपको मिलते हैं टोटल 4, ये 4 भी मैंने किए which were pretty good, they were difficult. और उसी के साथ ऑनलाइन एक कनाडा बेस्ड प्रोवाइडर है जिसका नाम है मार्क मेल्ड्रम, इनके भी मॉक टेस्ट मैंने सॉल्व किए 2 पेपर्स। तो बेसिकली श्वेजर के, CFA institute के और मार्क मेल्ड्रम के ऐसे तीनों लोगों के मॉक टेस्ट मैंने सॉल्व किया ताकि मुझे एक अच्छा खासा आइडिया मिले एग्जाम के दिन क्या होने वाला है। And here's the real deal, Mark Meldrum के जो पेपर्स थे वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थे, मतलब उनके जितने डिफिकल्ट पेपर्स मैंने सॉल्व नहीं किए थे। ये ऐसे पेपर्स थे जिनकी वजह से मेरा कॉन्फिडेंस शैटर हो गया था। आई हाईली रिकमेंड अगर आप लेवल 1 से 3 कोई भी लेवल कर रहे हैं तो इनके सैंपल पेपर्स खरीद लीजिए इनके वेबसाइट से, दे आर वर्थ इट, क्योंकि ये आपको जिस तरह तैयार करेंगे उस तरह cfa institute के पेपर्स नहीं करते। नेक्स्ट चीज आती है टाइम मैनेजमेंट। ये चीज ऑब्वियसली एग्जाम के दिन भी और उसके पहले भी। एग्जाम के पहले आप इस चीज को अपने दूसरे अकेडमिक से, अपने जॉब के साथ कैसे मैनेज करते हो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई सारे लोग full time nine to five job करते हैं और उसके साथ CFA परस्यू करने की कोशिश करते हैं। ऑब्वियसली ये बिल्कुल भी इम्पॉसिबल नहीं होता, you can do it, just that it's a bit more difficult. मैंने भी ये चीज फुल टाइम काम के साथ ही परस्यू की थी and I was able to clear all three levels in one attempt. दूसरी चीज टाइम मैनेजमेंट की बात करें तो एग्जाम के दिन दस अलग सब्जेक्ट के एक सौ अस्सी एमसीक्यूज लेवल वन में, नब्बे एमसीक्यूज लेवल टू में and seventy seven questions along with typing वाले आंसर्स लेवल थ्री में। लेवल वन की बात करें तो दस सब्जेक्ट्स होते हैं, जब मैंने एग्जाम दी थी एक सौ अस्सी एमसीक्यूज थे। लेवल टू में भी इन्हीं सेम दस सब्जेक्ट्स के अट्ठासी क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक विनियट भी दिया होता है, यानी कि एक कहानी दी होती है जिसको आपको पढ़ना है और उसके बेसिस पे इन एमसीक्यूज को attempt करना है। सो इस कहानी को पढ़ने में भी कुछ टाइम जाता है। टाइम मैनेजमेंट बहुत क्रिटिकल है एंड सबसे ज्यादा टाइम मैनेजमेंट मैटर करती है लेवल थ्री में, क्योंकि लेवल थ्री में आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस दिए होते हैं जिसका आंसर आपको टाइप करके बताना पड़ता है। चिंता बिल्कुल मत करना, इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री की पेपर लिखने की स्ट्रेटेजी क्या होती है, प्रिपरेशन की स्ट्रेटेजी क्या होती है, हर एक चीज डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं तो I would always say that आप जब मॉक सॉल्व करते हो ऐसा एम करो कि आप अपने पेपर को एटलीस्ट दस मिनट पहले खत्म करो, या फिर अगर आप मेरे जैसे हो तो एटलीस्ट बीस मिनट पहले, क्योंकि नहीं तो फिर एग्जाम हॉल के बाहर बहुत ज्यादा भीड़ जम जाती है। एंड ऑनेस्टली मुझे भीड़ इन जनरल इतनी नहीं पसंद, तो मैं हमेशा कोशिश करता हूँ पेपर जल्दी खत्म करके निकलने का। अब cfa institute तो ये खुद कहता है कि हमारे डेटा के हिसाब से जो सारे स्टूडेंट्स पास करते हैं एग्जाम वो मिनिमम तीन सौ घंटे पढ़ते हैं हर एक लेवल के लिए। ये चीज मैंने पहले के वीडियोस में भी बताई है, आप इस थ्री हंड्रेड आवर्स के फिगर को फेस वैल्यू पर लेके मत चलना। मैंने लेवल वन के लिए रफली टू हंड्रेड से टू फिफ्टी आवर्स की पढ़ाई की थी और मैंने पास किया। कुछ लोग होते हैं जो लेवल टू के लिए चार सौ से पांच सौ घंटे पढ़ते हैं और फिर भी पास नहीं कर पाते। ये जो तीन सौ घंटों का फिगर है वो सिर्फ मेरे हिसाब से तो बोगस है। कितने देर पढ़ना ऑप्टिमल होता है, इसका सही आंसर सिर्फ एक ही है, आपको जितने देर कंफर्टेबल लगे उतनी देर। अगर एक घंटा पढ़ने के बाद आप सौ में से अस्सी एमसीक्यू सही से सॉल्व कर पा रहे हो तो वेरी गुड, लेकिन अगर चार घंटे पढ़ने के बाद भी आप सौ में से सिर्फ तीस एमसीक्यू सही से सॉल्व कर पा रहे हो तो फिर आपको और मेहनत करने की जरूरत है। हर एक स्टूडेंट अलग होता है, उसके समझने की कैपेबिलिटी अलग होती है, इसलिए प्लीज इस तीन सौ आवर्स के फिगर को इतना सीरियसली मत लेना। एंड now last point ये है कि मोटिवेशन, गिव अप करने की टेंडेंसी से मैंने कैसे डील किया। अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे गिव अप करने का मन नहीं हुआ था तो I would be lying. ऐसे मोमेंट्स थे जहां पे मुझे किताबें फाड़ने का भी मन किया था, लेकिन मैंने तभी रियलाइज किया कि मैं ये क्यों कर रहा हूं। जब भी आपको गिव अप करने का मन होता है, आपने सिर्फ अपने आप से पूछना है कि मैंने ये शुरू क्यों किया था। और दूसरी चीज, कुछ लोग तो शायद इसको टॉक्सिक भी बोलेंगे, लेकिन I am very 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 afraid of failing. वो सारे कोट्स मैंने भी पढ़े हैं कि failure is the best teacher, लेकिन यार मैं फेलियर से नहीं सीखना चाहता। मुझे लगता है दुनिया में और भी बहुत ज्यादा अच्छे टीचर्स हैं, उनसे सीख लेंगे। मैंने जब लेवल वन attempt किया था तभी मैंने सोच लिया था कि भाई हमको निकालना है तो बस एक attempt में। अब गॉड फॉरबिड एक attempt में नहीं निकलता तो फिर एक बार कोशिश करेंगे, लेकिन एम यही होगा कि हम एक attempt में ही निकालेंगे, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। मैंने सोच लिया था कि मुझे फेल नहीं होना, मुझे अटेम्प्ट्स नहीं देनी, मुझे गिव अप तो बिल्कुल नहीं करना है। अगर हम इस एग्जाम को निकालेंगे तो 2023 में किसी भी हाल में खत्म कर देंगे, और हमने वही किया। अब मैं आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूंगा, आपके दिमाग में जो भी सवाल है CFA प्रोग्राम के रिलेटेड वो प्लीज कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। लेवल्स के हिसाब से जो सेपरेट वीडियोस मैं बनाऊंगा, मैं इन सारे क्वेश्चंस को वहां पे कवर करूंगा, हंड्रेड परसेंट वादा है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने मिला तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोस आपके लिए बनाता रहता हूं। I will see you in the next one.